हेलो नमस्कार, welcome to Inculcate Learning. Pedagogy, andragogy and assessment की बात जो है हम इस सीरीज में कर रहे हैं। पेडागोजी होती क्या है, उसका मीनिंग, डेफिनेशन हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं डिटेल में। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप देख सकते हैं। आज हम बात करेंगे principles of Pedagogy की। This is presented by me Ravina. अगर आपको वीडियोस इन्फॉर्मेटिव लग रही हैं तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जो आप InculcateLearning को कर सकते हैं। देखिए, शुरू करने से पहले आपको ये पता होना ज़रूरी है कि ये जो प्रिंसिपल्स की आज हम बात करेंगे ये इन जनरल Pedagogy के प्रिंसिपल्स हैं, यानी आप पढ़ाते टाइम जो है किन सब चीज़ों को इंक्लूड करेंगे, ध्यान रखेंगे बेसिकली किन सब पॉइंट्स का। सो वो सब इसमें हम मान के चल सकते हैं कि वही प्रिंसिपल्स हैं Pedagogy के। जब आप पर्टिकुलर सब्जेक्ट की टीचिंग की बात करेंगे या जब आप पर्टिकुलर सब्जेक्ट की Pedagogy पढ़ते हैं सो उसमें कुछ चीज़ें जो है वो एड ऑन हो सकती हैं। जैसे अगर आप साइंस की बात करेंगे तो प्रैक्टिकल इम्प्लीकेशंस जो है वो इंक्लूड हो जाएंगे। सो वो सब चीज़ें आपके पर्टिकुलर सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग Pedagogy में थोड़ी सी डिफरेंट एक आधी बार हो सकती हैं, वो आप देख लीजिएगा जब आप पर्टिकुलर सब्जेक्ट की Pedagogy पढ़ते हैं B.Ed में। सो अब शुरू करते हैं principles of Pedagogy की। सबसे पहले हम बात करते हैं इंक्लूजन की। अब आप इसको चाहे इस तरीके से बोल लीजिए कि प्रिंसिपल ऑफ इंक्लूजन, या फिर आप जो है अगर आप थियोरी एग्जाम दे रहे हैं तो पर्टिकुलर हेडिंग डाल के, या आप जो है सिर्फ पॉइंट्स में भी इसको एक्सप्लेन कर सकते हैं। सो, जब आप Pedagogy के प्रिंसिपल्स की बात करेंगे तो इंक्लूजन में क्या चीज इंक्लूड होती है कि आप सबको इंक्लूड करके चलेंगे। हर एक बच्चे का राइट होता है education, और हर बच्चे को जो है वो राइट, वो जो फंडामेंटल राइट हमें पता है ऑलरेडी, वो राइट है उसको मिल, यानी उसको एक बेसिक education, प्रॉपर education मिलने का राइट है, और वो भी क्वालिटेटिव education यानी क्वालिटी education का राइट है। सो इंक्लूजन की मतलब Pedagogy जो है वो किस चीज को सपोर्ट करती है, इंक्लूसिव प्रैक्टिसेस को सपोर्ट करती है कि जब आप education की बात करते हैं तो हर बच्चे जो है वो हर बच्चा जो है वो डेवलप कर सकता है अपनी कैपेसिटी लर्निंग के अंदर। सो पोटेंशियल के अकॉर्डिंग उनको इंक्लूड किया जाना चाहिए हर बच्चे को। सो वही इंक्लूसिव प्रैक्टिस क्या है, वो प्रिंसिपल ऑफ Pedagogy है कि आप प्रिंसिपल ऑफ इंक्लूजन को जो है वो फॉलो करके चलेंगे। चाहे आप कोई भी चीज पढ़ा रहे हो, Pedagogy में इंक्लूजन जो है वो इंक्लूड किया जाएगा। मोटिवेशन ऑब्वियसली किसी भी चीज को पढ़ने के लिए या सीखने के लिए या लर्निंग के लिए मोटिवेशन बहुत जरूरी है। इंट्रिंसिक इंट्रिंसिक मोटिवेशन जो है वो ऑब्वियसली इनर वॉइस या अंदर से आएगा बच्चे के, बट जो एक्सट्रिंसिक मोटिवेशन है, तो जो स्टूडेंट का मोटिवेशन है वो मेनली किस पे रिलायंट करेगा, किस पे बेस्ड होगा, टीचर की पर्सनालिटी के ऊपर। कई बार होता है कि कई बार हमें टीचर जो है वो अच्छे मतलब बोरिंग से लगते हैं या उनके पढ़ाने में इंटरेस्ट नहीं आ रहा होता, तो हम जो है वो मोटिवेटेड नहीं होते टीचर की पर्सनालिटी से। लेकिन जब आप टीचर की पर्सनालिटी से प्रभावित होते हैं, इन्फ्लुएंस्ड होते हैं, तब आप क्या करते हैं, बहुत ध्यान से उनकी बात को सुनते हैं, उनके लेक्चर को सुनते हैं। सो जो मोटिवेशन है वो एक इंपॉर्टेंट Pedagogy का प्रिंसिपल हो जाता है। सो, जो इसमें क्या बताया गया है कि student motivation is mainly reliant on the teacher personality and their ability to develop and maintain a fruitful relationship.
This can happen by recognising students needs, क्योंकि स्टूडेंट को अगर वो टॉपिक ऑलरेडी आता है तो वो क्यों सुनेगा ध्यान से, उसको कॉन्फिडेंस रहेगा या ओवर कॉन्फिडेंस लगा लीजिए कि मुझे ऑलरेडी आता है, ठीक है। सो हम टीचर को क्या पता होने चाहिए, स्टूडेंट की नीड, उसके इंटरेस्ट, उसके एक्सपीरियंसेस। सो बेसिकली टीचर को हर एक लर्नर या हर एक स्टूडेंट के बारे में अच्छे से इंफॉर्मेशन होनी चाहिए। तो इसीलिए हम बोल रहे हैं कि मोटिवेशन का प्रिंसिपल जो है वो इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि टीचर अगर इन सब चीज़ों के बारे में जानता होगा सो वो अपनी पर्सनालिटी को उस तरीके से मोल्ड कर सकते हैं या कुछ इंटरेस्टिंग जो है वे ढूंढ सकते हैं उस टॉपिक को पढ़ाने के लिए। सो Pedagogy का प्रिंसिपल हो गया मोटिवेशन। क्वालिटी अश्योरेंस जो है, जब आप Pedagogy की बात करेंगे तो आप जिस भी सब्जेक्ट को पढ़ा रहे हैं आपका जो कॉन्टेंट होगा वो क्वालिटेटिव होना चाहिए। सो सबसे ज़्यादा जो है इंपॉर्टेंट हो जाता है जब आप क्वालिटी की बात करेंगे कि आप पढ़ा तो कुछ भी रहे हैं लेकिन कंटेंट जो है वो स्ट्रांग होना चाहिए। सो क्वालिटी अश्योरेंस जो है वो एक तरीके से प्रिंसिपल्स में इंक्लूड किया जाएगा। इनोवेटिव अप्रोचेज यूज किए जाने चाहिए। Pedagogy का मतलब हमने अच्छे से देखा था, और अगर इन शॉर्ट बात करें तो आप किस, आपका जो पढ़ाने का तरीका है उसी को हम क्या बोल रहे हैं, Pedagogy बोल रहे हैं कि कैसे जो है आप स्टूडेंट को इन्फ्लुएंस करेंगे, लर्नर को इन्फ्लुएंस करेंगे जब आप अपनी बात उस तक, उन तक पहुंचा रहे हैं, राइट। सो इनोवेटिव अप्रोच होने चाहिए आपको किसी भी बात के कहने के। जैसे हमने अभी अभी बात की थी कि हो सकता है टीचर की पर्सनालिटी के अकॉर्डिंग बच्चे इंटरेस्टेड ना हो उस टॉपिक में, या वो जो है अगर टीचर उसको इंटरेस्टिंग बना के या इनोवेटिव तरीके से पढ़ाने की कोशिश करेंगे तो ऑब्वियसली बच्चों का इंटरेस्ट या मोटिवेशन जो है वो डेवलप होगा उस चीज़ में। सो इनोवेटिव अप्रोच जो है वो यूज होने चाहिए जब आप Pedagogy की बात कर रहे हैं। Assessment is vital to educating and learning. अब आपको कितना समझ आ रहा है, आपको आपकी जो लर्निंग है वो एनहेंस हो भी रही है या नहीं हो रही है, या आपके वो चीज़ होती है ना कि सर के ऊपर से जा रही है सारी चीज़ें, सो वो ना हो, इसीलिए असेसमेंट जो है वो education में यानी एजुकेट करने के लिए और लर्निंग का जो प्रोसेस है उसमें असेसमेंट बहुत वाइटल रोल प्ले करता है। यानी हम कह सकते हैं कि असेसमेंट जो है is to be assessment to be in harmony with learning, यानी असेसमेंट और लर्निंग जो है वो साथ साथ चलती रहनी चाहिए ताकि लर्निंग कितनी हुई है वो आपको असेसमेंट से पता चल जाए। इसको हम एक और तरीके से रख सकते हैं कि there should be a tight alignment between learning objectives, assessment and instructions. यानी जो आपने लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स डिसाइड किए हैं, जब आप B.Ed में लेसन प्लान लिखते होंगे तो सबसे पहले ऑब्जेक्टिव्स लिखते होंगे कि लेसन प्लान जो आप प्रिपेयर कर रहे हैं ये आप ऑब्जेक्टिव क्या है और आप क्या चाह रहे हैं कि इस लेसन प्लान या इस टॉपिक की डिलीवरी के बाद बच्चे को कितना आना चाहिए। सो, वही क्या है, लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स हैं। सो लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं, फिर आपकी इंस्ट्रक्शंस कैसे दे रहे हैं, आप उसको पढ़ा कैसे रहे हैं, ठीक है, प्लस फिर आप असेसमेंट कर रहे हैं। सो असेस, ये सारी चीजें क्या है, अलाइनमेंट में होनी चाहिए। अब आपने ऑब्जेक्टिव कुछ और डिसाइड किया था, आपने पढ़ा किसी और तरीके से दिया या उसमें वो चीज इंक्लूड ही नहीं की गई ऑब्जेक्टिव्स के अकॉर्डिंग, ठीक है, और फिर आप असेसमेंट का कोई और ही तरीका जो है वो यूज कर रहे हैं। सो वो चीज नहीं होनी चाहिए। आपको तीनों चीजों को साथ में लेके चलना है कि आपके जो ऑब्जेक्टिव्स हैं उसी के तरीके से, यानी वो ऑब्जेक्टिव्स अचीव हो सकें, आप उस तरीके से बच्चे को पढ़ाइए और वो पढ़ाने के बाद आपके ऑब्जेक्टिव्स जो है अचीव हुए हैं या नहीं हुए हैं वो आपको असेसमेंट से पता चलेगा। सो वो चीजें क्या है, कंबाइन तरीके से चलनी चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए कि बिल्कुल तीन डायरेक्शंस में जा रही हैं तीनों की तीनों चीजें। कंसिस्टेंसी और ट्रांसपेरेंसी जो है वो बहुत जरूरी है। कंसिस्टेंसी यानी कि कॉन्टिन्यूटी में चीजें चल रही हैं, कंसिस्टेंट हैं। ट्रांसपेरेंसी में क्या आ जाएगा कि ट्रांसपेरेंट है, बायस्डनेस नहीं है और सारी तरीके सारी चीजें जो है वो फेयर तरीके से चल रही हैं जब टीचिंग लर्निंग प्रोसेस की बात आ रही है। एक और तरीके से हम बोल सकते हैं कि कंसिस्टेंट पॉलिसी फ्रेमवर्क होना चाहिए, ठीक है, with support for learning as their primary focus. तो मेन फोकस लर्निंग पे रहेगा कि कितना अच्छे से आप समझा पाए और बच्चे को कितना अच्छे से समझ आए। मेन फोकस लर्निंग पे रहेगा और पॉलिसीज जो हैं वो आप कंसिस्टेंटली बनाते रहेंगे, ये जरूरी है। यानी अगर आप पेडागोजी की बात करेंगे तो एक अच्छी पेडागोजी जो है वो किस चीज की डिमांड करती है, कंसिस्टेंट पॉलिसी फ्रेमवर्क की बात करती है। और ये सारी चीजें हर एक सब्जेक्ट में इंक्लूड होती हैं कि आप अच्छे तरीके से जो है वो ऑब्जेक्टिव असेसमेंट इंस्ट्रक्शंस को प्लान करें, कंसिस्टेंट रहें, ट्रांसपेरेंट रहें, तो वो सारी चीजें जो है वो हर एक सब्जेक्ट में इंक्लूड की जाएंगी। थोड़ा सा और डिटेल में अगर हम बात करें तो स्टूडेंट के रिक्वायरमेंट्स, इंटरेस्ट और वैरायटी जो है वो किसमें रिफ्लेक्ट होंगी, learning encounters and program content. So जो आप पढ़ा रहे हैं उसमें, यानी कि वो स्टूडेंट्स जो हैं उनकी क्या रिक्वायरमेंट है, उनके क्या इंटरेस्ट है, जो हमने अभी बात की ना कि टीचर को अच्छे से पता होना चाहिए बच्चे के बारे में। सो, वो सारी चीजें वो जो कंटेंट टीचर पढ़ा रहा है ना उसमें रिफ्लेक्ट होनी चाहिए, क्योंकि टीचर को अच्छे से पता है अपने लर्नर्स के बारे में, अपने स्टूडेंट्स के बारे में, और वो उनके बेसिस पे ही कॉन्टेंट को प्रिपेयर कर रहे हैं कि किस तरीके से पढ़ाना है। तो जो जो प्रोग्राम का जो कंटेंट है वो क्या है, रिफ्लेक्ट होना चाहिए, यानी कि उसके उसमें रिफ्लेक्ट क्या होनी चाहिए, स्टूडेंट की रिक्वायरमेंट, इंटरेस्ट और अलग-अलग तरीके की चीजें उसमें रिफ्लेक्ट होनी चाहिए। Students are tested and given occasions या अपॉर्चुनिटीज हम बोल सकते हैं to grow profound understandings considering their qualities and perspectives to construct and apply abilities. Basically students को जब आप असेस कर रहे हैं तो उस टाइम पे उनको एम्पल अमाउंट ऑफ अपॉर्चुनिटीज मिलनी चाहिए ताकि वो जो अंडरस्टैंडिंग है उनकी वो डेवलप कर पाए, और वो एक सेल्फ डिसीजन वाली जो चीज है कि वो खुद के ऊपर सेल्फ, उनको सेल्फ कॉन्फिडेंस है और वो अपने डिसीजंस खुद ले सकते हैं, उनको अपना अच्छा और बुरा पता है, तो उस तरीके से उनको हर एक अपॉर्चुनिटी जो है वो अच्छे से मिलनी चाहिए और एम्पल अमाउंट ऑफ अपॉर्चुनिटीज होनी चाहिए ताकि जो है वो एक कंस्ट्रक्टिव और वो जो है खुद की एबिलिटीज को जो है वो कंस्ट्रक्ट कर पाए, प्लस जो चीजें उन्होंने सीखी हैं वो रियल लाइफ में अप्लाई कर पाए। सो ओवरऑल हम बोल सकते हैं कि पेडागोजी किस चीज को प्रमोट करती है, सेल्फ इंस्पिरेशन को, इनजेन्युइनिटी को, ऑटोनॉमी और एसोसिएशन को। कंक्लूजन क्या है कि पेडागोजी जो है प्रिंसिपल्स आप जो बात कर रहे हैं वो किसको प्रमोट करेंगे कि एक बेटर लर्निंग एनवायरनमेंट होना चाहिए ताकि बच्चा जो है वो खुद से सीख सके चीजों को, ठीक है। तो वो पेडागोजिकल, वो लर्नर सेंटर्ड जो है पेडागोजी होनी चाहिए, वो उस चीज पे हम फोकस करेंगे। अब ये थे इन जनरल पॉइंट्स। अब कुछ एक जो है ऑथर्स हैं जिन्होंने जो है अलग-अलग तरीके से प्रिंसिपल को डिफाइन किया है। जैसे कि शावनी ने 2019 में जो उनका पेपर पब्लिश हुआ उसमें उन्होंने डिफाइन किया कि ये ये प्रिंसिपल्स डिफाइन किए, जिसके अकॉर्डिंग जो पॉल फ्रायर हैं वो किसको अडॉप्ट करते हैं, कोऑपरेटिव क्लासरूम स्ट्रेटजी को, यानी आप कोऑपरेटिवली वर्क करेंगे, टीचर और स्टूडेंट जो है वो मिलके काम करेंगे और वो जो है वो पेडागोजिकल फ्रेमवर्क होना चाहिए। मारिया मॉन्टेसरी की अगर हम बात करें तो वो लर्नर डायरेक्टेड एनवायरनमेंट को डेवलप करने की, यानी कि उसके मतलब उसके उसको जो है सपोर्ट करती हैं लर्नर डायरेक्टेड एनवायरनमेंट को। उससे क्या होगा ताकि एक जो इनिशिएटिव है या क्यूरियोसिटी है वो बच्चों में डेवलप हो पाए। सो लर्नर सेंटर्ड, जैसे लर्निंग की हम बात करते हैं ना कि टीचर सेंटर्ड हो सकती है या लर्नर सेंटर्ड या लर्निंग सेंटर्ड, सो ये लर्नर डायरेक्टेड एनवायरनमेंट की बात कौन कर रही है, कौन कर रहे हैं, मारिया मॉन्टेसरी। विलियम सी बागले, इन्होंने अडोप्ट किया टीचर सेंटर्ड एजुकेशनल मॉडल, जो कि सोसाइटी को प्रिजर्व करके रखेगा कि टीचर सेंटर्ड होनी चाहिए, जो टीचर बता रहे हैं ट्रेडिशनली या जिस भी तरीके से, वो जो है बच्चों को अच्छे से डेवलप कर पाएगा, ऐसा इनका कहना है। तभी वो टीचर सेंटर्ड education को अडोप्ट करना चाह रहे हैं या टीचर सेंटर्ड Pedagogy को सपोर्ट करते हैं। सो, आपके ऑब्जेक्टिव एग्जाम्स में अगर बहुत डीप में गए तो इनमें से कोई क्वेश्चन शायद आ जाए, तो आपको ध्यान रखना है कि किसने कौन से मेथड को सपोर्ट किया है, ठीक है, कि कोऑपरेटिव क्लासरूम स्ट्रैटेजी को कौन सपोर्ट कर रहे हैं, लर्नर सेंटर्ड जो है या लर्नर डायरेक्टेड एनवायरनमेंट को कौन सपोर्ट कर रहे हैं और टीचर सेंटर्ड एजुकेशनल मॉडल को कौन सपोर्ट कर रहे हैं। सो, ये नाम जो है तीनों के तीनों और वो किस चीज को सपोर्ट कर रहे हैं, कौन से फॉर्म को, Pedagogy की फॉर्म को सपोर्ट कर रहे हैं, वो आपको पता होना चाहिए। ऐसे ही कॉर्थगिन एटॉल 2006 में, ये अब जब हम एटॉल लिखते हैं तो आपको इतना पता होना चाहिए कि एटॉल मतलब इनके साथ और भी लोग इंक्लूडेड थे, बट मेजर रोल इनका था, तो इनका जो है वो फर्स्ट नेम इंक्लूड करके हम एटॉल लिख देते हैं सबके नाम मेंशन करने की बजाय। इन्होंने किसको एडवोकेट किया, empirically based and practical oriented pedagogy. So ये प्रैक्टिकल इम्प्लीकेशंस के ऊपर ज्यादा फोकस कर रहे हैं कि आपको इस तरीके से जो है वो Pedagogy का फ्रेमवर्क होना चाहिए जिससे कि प्रैक्टिकल ओरिएंटेशन ज्यादा बेटर हो, प्रैक्टिकली या जो प्रैक्टिकल इम्प्लीकेशंस हैं वो ज्यादा हों और बच्चे अच्छे से सीख पाएं और उसको प्रैक्टिकल लाइफ में यूज कर पाएं। सो ये किसने सपोर्ट किया, कॉर्थगिन ने। अब एक और है जे एस ब्रूनर, उन्होंने जो है उनकी जो थिंकिंग है उनके अकॉर्डिंग जो प्रिंसिपल्स हैं वो ये पांच हो जाएंगे।
Motivation, exposition, direction of activity, criticism and inviting imitation. So इन पांच जो प्रिंसिपल्स हैं कि मोटिवेशन रहना चाहिए वो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। एक्सपोजिशन यानी कि आप कॉम्प्रिहेंसिवली और डिस्क्रिप्शन के साथ एक अच्छा एक्सप्लेनेशन दे रहे हैं किसी भी आइडिया का या थियरी का। सो, आप पेडागोजी के दौरान यानी कि प्रिंसिपल ऑफ पेडागोजी में क्या होना चाहिए कि आप अच्छे से एक्सप्लेन कर रहे हैं बहुत डिटेल में, ठीक है। डायरेक्शन ऑफ एक्टिविटी, ऐसे ही क्रिटिसिज्म, और ऑब्वियसली क्रिटिसिज्म जब हम बोलेंगे तो वो कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म होना चाहिए, क्योंकि हम हर चीज को पॉजिटिवली जो है वो चीजों की बात करेंगे, और पॉजिटिवली ही जब आप पेडागोजी के क्वेश्चंस को आंसर करेंगे तो आप एक पॉजिटिव एस्पेक्ट के साथ ही आंसर करेंगे। सो, ये सब जो है हमने बात कर ली अलग अलग तरीके से principles of pedagogy की, हमने इन जनरल बात कर ली और पर्टिकुलरली कुछ एक ऑथर्स ने जो दिए हैं वो भी हमने जो है प्रिंसिपल्स जो उन्होंने मेंशन किए हैं वो भी हमने डिस्कस कर लिया। सो आई होप आपको प्रिंसिपल्स जो है पेडागोजी के इन जनरल वो समझ आ गए होंगे। कुछ भी अगर आपको ना समझ आया हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। This was all about today. Thank you so much for watching.